हेलो गाइस, फिर से आप सभी का स्वागत है अपना यूट्यूब चैनल Knowledge Gainer पे। गाइस, आज हम लोग gear के बारे में बात करेंगे। gear का जितना सारा इंपॉर्टेंट टर्म है उसके बारे में ड्राइंग, फार्मूला और एग्जांपल के साथ ही बताएं। तो आज टॉपिक में हम लोग रखे हैं gear क्या होता है, gear का pitch circle dia क्या होता है, gear का module क्या है, backlash ऑफ gear कितना होता है, root clearance of the gear क्या होता है, addendum length, dedendum length, gear का अगर पीसीडी नहीं पता है फिर भी आप module कैसे निकाल पाओगे, सर्कुलर पिच कितना होता है, addendum diameter, dedendum diameter, tooth का जो थिकनेस, हाइट, सब डिटेल्स में बात करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो का अंत तक जरूर बने रहे। तो सबसे पहले बात करते हैं gear क्या है। gear एक मशीन डिवाइस है जो पावर या मोशन को ट्रांसफर करता है उसका एंगेजिंग टीथ के द्वारा। जो gear डायरेक्ट मोटर के साथ कनेक्ट रहता है उसको ड्राइवर gear बोलते हैं, और वो ड्राइवर gear जिस gear को घुमाता है उसको ड्रिवन gear बोलते हैं। तो मान लीजिए दो गो gear है, तो पहला वाला अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहा है तो दूसरा वाला हमेशा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही घूमेगा, तो अपोजिट डायरेक्शन में आउटपुट मिलेगा। अगर तीन गो gear सीरीज में सेट कर दिया जाए तो पहला वाला gear दूसरा वाले को अपोजिट डायरेक्शन में घुमाएगा, फिर दूसरा वाला तीसरा वाले को पहला वाले का डायरेक्शन में घुमाएगा, तो सेम डायरेक्शन में आउटपुट मिलेगा। अब बात करते हैं पीसीडी यानी pitch circle diameter के बारे में। ये जो pitch circle होता है ये असल में होता ही नहीं है, मगर इसका यूज सबसे ज्यादा होता है, तो इसको थोड़ा अच्छे से समझना पड़ेगा आप लोगों को। जब दो gear आपस में मीट करता है तो gear का जो टीथ है वो पूरा एक दूसरे पे नहीं बैठता, जस्ट एक पॉइंट बैठता है। उसी पॉइंट को हम सभी में जोड़ दे जो सर्कल बनता है उसको बोलते हैं pitch circle. इसीलिए एक इमेजिनरी सर्कल रहता है, मगर बाद में आप लोगों को पता चलेगा पीसीडी सबसे ज्यादा काम में आने वाला चीज है। आप बात करते हैं gear module के बारे में। तो gear module क्या होता है? gear module को एम से हम लोग डिनोट करते हैं। तो gear module का फॉर्मूला है उसका जो pitch circle diameter है एम एम में डिवाइडेड बाय जितना संख्यक टीथ है उस gear में, उसको अगर भागा कर देंगे तो हमारा gear module आ जाएगा। जैसे कि इस पिक्चर में इसका मान लीजिए पीसीडी है साठ एम एम और इसका टीथ है बारह गो, तो gear module हो जाएगा साठ बाई बारह यानी पाँच। इसमें और एक चीज़ पता चल रहा है, अगर डाया सेम है और टीथ अगर बढ़ रहा है तो gear module हमारा घटेगा। जैसे इस gear में बारह टीथ है, मान लीजिए उस जगह पे बीस गो टीथ होता और diameter साठ ही रहता, तो gear module हो जाता साठ बाई बीस यानी तीन। तो gear module घटने से टीथ बढ़ता है। तो इससे और एक चीज हम लोग को पता चल रहा है, अगर gear module घटा तो टीथ का डायमेंशन घटेगा और gear module अगर बढ़ा तो टीथ का डायमेंशन बढ़ेगा। क्योंकि जैसे पहले gear module पाँच था तो इसमें टीथ बारह था, साठ एम एम डाया को बारह टीथ में कवर किया था। अभी gear module घट के अगर तीन हुआ तो मतलब टीथ बीस गो हुआ, उसी डाया में बीस गो टीथ बैठेगा कब, जब टीथ का डायमेंशन छोटा होगा। क्लियर हुआ ये चीज? अभी बात करते हैं backlash के बारे में। जो gear का backlash क्या होता है। backlash मतलब होता है एरर यानी गलती, मगर एक गलती करना जरूरी होता है थोड़ा सा, क्योंकि जब gear दो gear आपस में मीट करता है तो उसका अपोजिट साइड में थोड़ा सा गैप रहना जरूरी है, क्योंकि ये वाला जो गैप है क्या अगर नहीं रहेगा तो दोनों gear बराबर से बैठेगा नहीं, या मूव करने का टाइम दिक्कत करेगा, ज्यादा फ्रिक्शन करेगा, तो हीट होगा और gear जाम हो सकता है। तो इसीलिए backlash जरूरी है। जो साइड वाला जिस पॉइंट में मीट हुआ उसका अपोजिट साइड में जो गैप है उसको backlash बोलते हैं। तो backlash निकलने का एक आसान फॉर्मूला है। backlash निकालोगे कैसे gear का, जो gear का जो module है उसको अगर जीरो पॉइंट जीरो सिक्स से मल्टीप्लाई कर दोगे यानी गुना कर दोगे तो backlash निकल जाए। जैसे हमारा पिछला वाले एग्जाम्पल में हमारा gear का module आया था और तब उस गियर का backlash कितना हो जाएगा, पाँच को जीरो पॉइंट जीरो सिक्स से गुना कर देंगे तो zero point three M M आ रहा है। तो ये हो गया उस गियर का backlash. अब बात करते हैं एडेंडम और dedendum length के बारे में। जैसे कि इस पिक्चर पे दिख रहा है, जो ये जो सर्कल गया है डॉटेड सर्कल, वो हो गया हमारा pitch circle. तो ये pitch circle से जो टीथ है उसका टिप का मतलब ऊपर वाले हिस्से का जो डिस्टेंस होता है उसको एडेंडम बोलते हैं, और ये pitch circle से टीथ का नीचे वाला हिस्सा उसका जो डिस्टेंस है उसको dedendum बोलते हैं। जो addendum length होता है वो गियर का एक मॉड्यूल का बराबर होता है। तो हम लोगों को पिछले में गियर का मॉड्यूल कितना आया था पाँच, तो addendum length हो जाएगा पाँच। और dedendum जो लेंथ होता है वो मॉड्यूल का 1.157 गुना होता है। तो पिछला गियर का मॉड्यूल था पाँच, तो हमारा dedendum length कितना हो जाएगा 1.157 गुना पाँच यानी 5.785 एम। जो टीथ है उसका पूरा हाइट कितना हो जाएगा एडेंडम प्लस dedendum, तो 5 प्लस 5.785 यानी 10.785 एम। तो ऐसे करके एडेंडम और dedendum से टीथ का दूरी भी निकल जाता है, टीथ का हाइट। अब बात करते हैं सर्कुलर पिच के बारे में। सर्कुलर पिच एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है गियर का। अगर दोनों गियर का सर्कुलर पिच बराबर है तो दो गियर आपस में मैच कर जाएगा। जैसे कि इस पिक्चर में दिख रहा है जो डॉटेड सर्कल बना हुआ है वो हो गया गियर का pitch circle. तो इसी pitch circle के ऊपर कोई भी गियर का टीथ जो है उसका स्टार्टिंग पॉइंट से दूसरा टीथ का स्टार्टिंग पॉइंट तक का डिस्टेंस को बोलते हैं सर्कुलर पिच। अब सर्कुलर पिच का फॉर्मूला निकालते हैं, चलिए। जैसे इसका pitch circle diameter को पकड़ लेते हैं डी, तो इसका पेरीफेरी यानी परिधि कितना हो जाएगा पाई गुना डी। तो यही परिधि को अगर नंबर ऑफ टीथ से डिवाइड कर दिया जाए तो हमारा सर्कुलर पिच आ जाएगा। तो सर्कुलर पिच को हम लोग सीपी से डिनोट करते हैं, तो CP is equal to pi Guna D divided by T. तो पाई गुना डी बाई टी, और डी बाई टी जो होता है वो मॉड्यूल होता है। तो मॉड्यूल को अगर पाई से गुना कर दिया जाए तो हमारा सर्कुलर पिच निकल जाएगा। तो हमारा पिछला एग्जाम्पल में जो गियर हम लोग यूज़ किए थे उसका हमारा मॉड्यूल था पाँच, तो उस गियर का सर्कुलर पिच कितना हो जाएगा 3.142 गुना पाँच यानी 15.71। तो सर्कुलर पिच का मतलब होता है कोई भी गियर का टीथ का स्टार्टिंग पॉइंट से दूसरा टीथ का स्टार्टिंग पॉइंट का दूरी पीसीडी के ऊपर, उसको बोलते हैं सर्कुलर पिच। या तो गियर का टीथ का एंडिंग पॉइंट से दूसरा टीथ का एंडिंग पॉइंट तक का डिस्टेंस, वो भी सर्कुलर पिच। अब हम लोग गियर का मॉड्यूल निकालेंगे पीसीडी के बिना। मान लीजिए गियर आपको दे दिया है जिसका पीसीडी आपको पता नहीं है, तो उसका आप मॉड्यूल कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले आप एक काम करिए, एक वर्नियर लेके वो जो गियर का उसका टीथ का हाइट माप लीजिए। उसके बाद वो जो टीथ का हाइट आ रहा है वो उसका एडेंडम और dedendum को जो टोटल करेंगे तो उसका बराबर आएगा। तो एडेंडम का जो हाइट होता है वो एक मॉड्यूल का बराबर होता है, और dedendum का जितना हाइट होता है वो 1.157 मॉड्यूल का बराबर होता है। तो टोटल हाइट जो हो जाएगा वो 2.157 मॉड्यूल हो जाएगा। तो मॉड्यूल कितना हो जाएगा, और टोटल हाइट को अगर भागा कर देंगे 2.157 से तो हमारा मॉड्यूल निकल जाएगा। अब बात करते हैं एडेंडम और dedendum circle या diameter के बारे में। तो जैसे कि पिक्चर में दिख रहा है, सबसे बाहर वाला जो सर्कल है वो हो गया addendum circle, जो टीथ का टिप के बराबर होके जा रहा है, और जो बीच वाला है वो हो गया pitch circle, और नीचे वाला टीथ के नीचे वाले हिस्से से जो सर्कल बन रहा है वो हो गया dedendum circle. तो addendum diameter कितना हो जाएगा, addendum diameter is equal to PCD plus addendum length का दो गुना, और dedendum diameter कितना हो जाएगा, पीसीडी माइनस दो गुना dedendum length. अब बात करते हैं root Clearance के बारे में। तो दो गियर जब मीट करता है आपस में, तब जो साइड का गैप था उसको हम लोग backlash बोल रहे थे, बट ऊपर नीचे जैसे कि ड्राइंग में दिख रहा है, इसका जो गैप है उसको बोलते हैं root Clearance. तो root Clearance कैसे निकलते हैं चलिए देख लेते हैं। Root Clearance का फॉर्मूला है, सर्कुलर पिच को अगर 20 से भागा कर देंगे तो root Clearance आ जाएगा। दूसरा तरीका है dedendum length को addendum length से माइनस कर देंगे तो root Clearance आ जाएगा। तीसरा तरीका है 0.157 को अगर मॉड्यूल से गुना कर देंगे तो भी root Clearance आ जाएगा। ये सब जो फार्मूला मैं बता रहा हूँ ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप वीडियो को अच्छे से देखे होंगे तो आपको जरूर समझ में आया होगा जो मैं ये सब पॉइंट कहाँ से लेकर आया हूँ। तो जैसे कि हम लोग पिछला एग्जाम्पल जो लिए थे उसमें हमारा सीपी यानी सर्कुलर पिच आया था 15.71 mm। तो root Clearance कितना हो जाएगा, 15.71 को अगर 20 से भागा कर देंगे तो 0.7855 mm आर, तो वो root Clearance हो गया। और दूसरा तरीका से डिडेंडम माइनस एडेंडम करेंगे तो भी root Clearance आ जाएगा। तो पहले हमारा डिडेंडम आया था 5.785 और एडेंडम था 5, तो दोनों को माइनस करने से आ रहा है 0.785 mm, तो भी root Clearance हो गया। और तीसरा तरीका है 0.157 को मॉड्यूल से गुना कर देना, तो जैसे कि हो रहा है 0.157 गुना 5 यानी 0.785 mm। गाइस अगर आप लोग हर एक चीज़ को नोट डाउन करके फिर से देखेंगे तो आप लोगों को समझने में और आसानी रहेगा। गाइस अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें, और कुछ डाउट रहा तो कमेंट करना ना भूलें। मैं जितना हो सकता है कोशिश करूंगा रिप्लाई देने का। Thanks for watching. जय हिंद।